नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। पंजाब के तत्कालीन मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के बिहारियों के अपमान करने के बाद, उनके द्वारा विवादित बयान देने के बाद बिहार की राजनीति बेहद गरमाई हुई नजर आ रही है। ऐसे में हर एक पार्टी के तरफ से बिहार में लगातार पंजाब के सीएम के खिलाफ बयान जारी किया जा रहा है। हालांकि बिहार कांग्रेस ने इस पूरे बयान को लेकर अपना पल्ला झाड़ दिया है। साथ ही साथ बिहार कांग्रेस ने यहां तक कह दिया है कि इसमें कुछ भी गलत नहीं था। जिस प्रदेश के सीएम होते हैं उस सीएम को अपने प्रदेश की जनता के बारे में ही बात करनी चाहिए, उस प्रदेश का ही हित सोचना चाहिए। ऐसे में दूसरे राज्य में क्या कुछ हो रहा है और दूसरे राज्य से कितना नुकसान उस प्रदेश को हो सकता है, इसके बारे में बोलने से कभी भी बचना नहीं चाहिए, इसमें कोई भी बुराई नहीं है। तो वहीं दूसरी तरफ भाजपा और जदयू लगातार अब कांग्रेस पर हमलावर होती हुई नजर आ रही है। ऐसे में भाजपा के वरिष्ठ नेता और बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद समेत राज्यसभा सदस्य और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने पंजाब के सीएम के इस बयान को बिल्कुल अपमान करार दिया है और कहा है कि ये बिहार वासियों का सीधे-सीधे अपमान है, बिहार में कृषियों का अपमान है और इस अपमान को सहा नहीं जाएगा। ऐसे में कांग्रेस इस बात से पल्ला बिल्कुल भी नहीं झाड़ सकती। और जो कांग्रेस ने पंजाब में किया है, जिस तरीके से Priyanka Gandhi ने इस बात का समर्थन किया है और चरणजीत सिंह चन्नी की तरफ से ये विवादित बयान दिया है, उसके बाद उनको इसका अंजाम बिहार में भोगना होगा और मतदान के समय उन्हें ये भुगतना होगा। बिहार की जनता उन्हें इस बात का करारा जवाब भी देगी। दरअसल पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के बयान पर बिहार के राजनीतिक दलों ने कड़ी आपत्ति दर्ज कराई है। बिहार की ओर से उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने इसे बिहारियों का अपमान करार दिया है, जबकि कांग्रेस ने इस बयान से अपना पल्ला झाड़ लिया है। तारकिशोर प्रसाद ने कहा है कि चन्नी सत्ता सुख में मदांत हो गए हैं, उन्हें पंजाब की तरक्की और खुशहाली के वाहक दिखाई नहीं दे रहे हैं। Priyanka Gandhi को भी बिहार यूपी के मेहनती लोग पसंद नहीं आ रहे हैं। उनकी मौजूदगी में पंजाब के मुख्यमंत्री अलगाववादी बयान दे रहे हैं। इतिहास गवाह है कि बिहार यूपी के लोगों ने मेहनत और श्रम साधना से देश दुनिया में खुशहाली, समृद्धि और तरक्की लाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। पंजाब भी इससे अछूता नहीं है। Priyanka Gandhi वाड्रा की मौजूदगी में चन्नी के ऐसे शर्मनाक बयान का मतदान के जरिए लोग जवाब देंगे। सुशील मोदी ने चन्नी के बयान को बेहद आपत्तिजनक बताते हुए कहा है कि बिहारियों की बदौलत ही पंजाब के खेतों में हरियाली है। अपमान का खामियाजा भुगतना ही पड़ेगा। गलती से भी अगर कांग्रेस पंजाब में चुनाव जीत जाती है तो बिहारियों के लिए वहाँ मुश्किल खड़ी हो जाएगी। सच्चाई है कि बिहारी की बदौलत ही वहाँ की फैक्ट्रियों से धुआँ उठता है। bihar के लोग नहीं जाएं तो पंजाब की खुशहाली खत्म हो जाएगी। मोदी ने कहा कि Priyanka Gandhi की उपस्थिति में यह बयान शर्मनाक है, देश की जनता इसका जवाब देगी। बहरहाल पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी के बयान के बाद bihar कांग्रेस के नेता बयान से पल्ला झाड़ते हुए नजर आए। प्रतिक्रिया देना उचित नहीं समझा। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा ने कहा कि वे patna से बाहर है, उन्होंने बयान देखा सुना नहीं है, ऐसी स्थिति में प्रतिक्रिया देना उचित नहीं। पार्टी विधानमंडल दल के नेता अजीत शर्मा ने कहा कि वे पंजाबी भाषा समझते नहीं हैं, चन्नी क्या कह रहे हैं वे समझ नहीं पा रहे हैं, तो उनका इस मुद्दे पर बयान देना उचित नहीं होगा। विधान पार्षद प्रेमचंद्र मिश्रा ने कहा कि वे बयान से अनभिज्ञ है, चन्नी ने क्या कहा, कहां कहा, उसका क्या मतलब है वो जानते ही नहीं, तो कुछ भी कहना उचित नहीं होगा। कांग्रेस मीडिया विभाग के अध्यक्ष राजेश राठौर ने कहा कि भाजपा जब जब चुनाव हारती है वो ऐसे हथकंडे अपनाती है। पंजाब में भाजपा की हार तय है, जिससे उसके लोग बौखलाए हुए हैं और चन्नी को फंसाने की साजिश कर रहे हैं। bihar कांग्रेस के तमाम वरिष्ठ नेता इस बयान से पल्ला झाड़ते हुए नजर आए और उन्होंने कहा कि ना उन्होंने ना तो कुछ देखा है, ना सुना है, ना ही उन्हें इस मामले के बारे में कुछ भी पता है। तो दूसरी तरफ bihar की आम जनता और bihar की तमाम पार्टियां, जिसमें भाजपा और जदयू भी शामिल है, ये तमाम पार्टियां बौखलाई हुई नजर आ रही हैं। उन्होंने पंजाब के सीएम के इस बयान पर कड़ी आपत्ति जताई है और कहा है कि ये सीधे-सीधे बिहारवासियों का अपमान है और इस अपमान को सहा नहीं जाएगा और मतदान के जरिए जनता इस बात का करारा जवाब देगी और Priyanka Gandhi वाड्रा के समर्थन को भी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और उन, उनको भी इस बात का करारा जवाब मिलेगा। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में इतना ही। कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।